हिंद दोस्तों, welcome to IAS with Harimohan and Institute for Analytical Studies. दोस्तों आज दोबारा से डॉक्टर Abhishek Mishra जी मेरे साथ हैं। यकीन मानिए अभिषेक जी का पिछले वाला वीडियो मैं सिर्फ सुनता रहा था और मैं बार-बार कहता हूं कि हाँ भाई मज़ा आ जाता है एक बार अगर किसी लर्नेड पर्सनालिटी के साथ बैठ के और उन वो जब सुना समझा रहे हो तो उसका लेवल अलग होता है। आज मैं इसी मामले में सर से रिक्वेस्ट की है और सर प्लीज इस मामले में बताइए कि इलेक्शन कमीशन की appointment, Election Commissioner जो अपने आप में इंडिया का सबसे बड़ा एक बेस है इलेक्शन का, वो उसकी appointment के लिए ये बवाल क्या है और उसमें जुडिशरी हो या ना हो इसके ऊपर कलेश क्या है, इसको पूरे मामले को मैं चाहता हूं कि मतलब हमारे स्टूडेंट्स को पता लगे। Thank you sir.
Thank you Hari ji. Specially आपसे भी बात करके बहुत कुछ सीखने का मौका मिलता है, आपसे भी मैंने बहुत कुछ सीखा है, तो इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। म्यूचुअली सीखते हैं एक दूसरे से तो ही इंसान जो है वो वो सीख सकता है। कोई अगर सोचे कि हम अकेले सीख सकते हैं तो ये बेवकूफ़ी होगी। सो, आपसे भी मैंने बहुत कुछ सीखा है। देखिए हरि साहब, ऐसा है कि जो बच्चे, चूंकि आप कॉम्पिटिटिव प्रिपरेशन करवाते हैं और ये एनालिटिकल एस्पेक्ट में ये चीजें आएंगी, तो इसको हम आ, उसी उसी तरीके से डील करेंगे, ठीक है ना। आ, एक मिनट दीजिएगा। तो अब इसकी ये है कि देखिए, पहले समझें कि आ, सुप्रीम कोर्ट या इनके बीच में, पार्लियामेंट और एग्जीक्यूटिव के बीच में रिलेशनशिप क्या है। ये कहानी रिश्तों की है, ठीक है ना। अभी तक आपने रिश्तों को सास बहू के दृष्टिकोण से देखा, आइए जरा कॉन्स्टिट्यूशनल ये जो सास बहुएं हैं इनका दृष्टिकोण देखा जाए, इनके रिश्ते कैसे चलते हैं। तो जो लोग इसको समझना चाहते हैं, ये कोई बड़ी चीज नहीं है, ये रिश्तों का खेल है। और चूंकि ये कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशंस है पर बैठने वाला तो इंसान ही है ना। तो जैसे सास एक रिश्ते का नाम है, लेकिन उस सास में अगर महिला एक्स हो उसका बिहेवियर दूसरा हो सकता है, महिला वाई हो बिहेवियर दूसरा हो सकता है। सास का इंस्टीट्यूशन तो चलेगा, एक सास जो है, एक महिला वो सास के इंस्टीट्यूशन को बदनाम कर सकती है अपने बहू को प्रताड़ित करके। दूसरी सास जो है, जैसे मेरी मम्मी थी, वो मेरी भाभी को बहुत प्यार करती थी, बहुत सम्मान करती थी, और जितना वो करती थी वो हम लोग से ज्यादा मानती थी, वो भी एक रिलेशनशिप का वो। तो सास बुरा नहीं है, महिला कौन सी सास है इस पे डिपेंड करेगा सास का इंस्टीट्यूशन कैसा होगा, ठीक है ना। यही है रिश्तों की कहानी। अगर आप पार्ट 11 ऑफ the constitution देखेंगे तो वो रिश्ते बताता है कि क्या होंगे, वो वो फेडरल रिश्ते बताता है, वो रिश्ते बताता है लेजिस्लेचर वर्सेस स्टेट लेजिस्लेचर, ठीक है ना। यानी वो लेजिस्लेटिव रिलेशंस की कहानी बताता है और फिर वो एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेशंस की कहानी बताता है, पार्ट 11 ऑफ द constitution. लेकिन अनफॉर्चुनेटली कोई चैप्टर ऐसा नहीं है जो ये बताए कि जुडिशरी के रिश्ते पार्लियामेंट से कैसे होंगे।
और जुडिशरी चूंकि इंडिया में जो फेडरल स्ट्रक्चर है उसमें जुडिशरी फेडरल स्ट्रक्चर की तरीके से नहीं देखी जाती, यानी कि जुडिशरी एक सीमलेस जुडिशरी मानी जाती है, जबकि जो स्टेट लेजिस्लेचर है और जो पार्लियामेंट है वो सीमलेस नहीं माने जाते, वो फेडरलिज्म में एक दूसरे से अलग रहते हैं। लेकिन ये स्ट्रक्चर आपको हाई कोर्ट का रिलेशन में और सुप्रीम कोर्ट के रिलेशन में नहीं मिलेगा। हाई कोर्ट के जज को सुप्रीम कोर्ट का जज ट्रांसफर कर सकता है कोलेजियम के थ्रू, लेकिन आप चीफ मिनिस्टर को ट्रांसफर करने का पावर प्रधानमंत्री के पास तो नहीं है। तो ये जो जो federal structure judiciary versus judiciary है, उसकी कोई व्याख्या नहीं दी गई है हमारे संविधान में। उसी तरीके से जुडिशरी वर्सेस एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी वर्सेस पार्लियामेंट का रिलेशन क्या होगा यह भी नहीं दिया गया। जैसे आप आर्टिकल दो सौ तिरपन देखें तो वहां यह जरूर कहा गया है कि एक स्टेट जो है वो अपने जब लॉज बनाएगा तो वो एग्जीक्यूटिव के द्वारा बनाए गए लॉज को इंप्लीमेंट करे, ऐसा लॉ बनाए, ऐसा लॉ ना बनाए कि एग्जीक्यूटिव ऑर्डर वहां पे वो स्टेट्स में ना लगे, ठीक है ना। तो स्टेट के ऊपर ड्यूटी दी गई है कि अगर आप पार्लियामेंट के एग्जीक्यूटिव एक्शंस हैं या एग्जीक्यूटिव ऑर्डर है तो उनका सम्मान कीजिए, ये उनके ऊपर है। आप आर्टिकल 253, 254 देखेंगे आपको मिल जाएगा, ठीक है ना। तो अब क्वेश्चन ये कि जब संविधान ने यह बताया नहीं कि भैया जुडिशरी के और पार्लियामेंट के रिश्ते कैसे होंगे, तो आपके पास अब बहुत ज्यादा मैन्यूवरेंस है कि आप अपनी कन्वेंशन के थ्रू जो प्रैक्टिसेस चली हैं उसके थ्रू इन रिश्तों को प्रगाढ़ करें। जैसे शादी का रिश्ता तो बता दिया है समाज ने कि मर्द, महिला और पुरुष के बीच के स्तर शादी का रिश्ता होगा तो वो क्या होगा, बच्चा होगा तो उसका प्रॉपर्टी अपने आप, खाली आप अगर अंबानी के घर में पैदा हो गए तो कुछ नहीं किए भाई धनाढ्य पैदा हो गए। हमारे आप जैसे किसी गरीब के घर बच्चा पैदा होगा तो सारी जिंदगी साला स्ट्रगल करता रहेगा, नौकरी करे, ये करे, आप भी और हम भी उसको रोज पेचिस देंगे कि साले पढ़ नहीं रहे हो, कमाओगे खाओगे कैसे। अंबानी तो नहीं कह रहे होंगे कि पढ़ नहीं रहे हो, कमाओगे खाओगे कैसे, कह रहे यार ज्यादा पढ़ रहे हो, बिजनेस कब करोगे तुम। सो पॉइंट ये है कि वो खाली पैदा हो जाता है अंबानी के घर में तो अंबानी की सारी संपत्ति उसकी, आप समझ रहे हैं। और हमारे आपके घर में पैदा हुआ तो वो मुंह मोड़ेगा कि क्या है यार पापा कहाँ ले आए यार तुम, ठीक है ना। सो पॉइंट ये है कि यही रिश्तों की बात, शादी की तो बता दी समाज ने कि प्रॉपर्टी मिल जाएगी, लिव इन रिलेशनशिप नया रिश्ता आ गया। अब यहां समझ ही नहीं आ रहा है कि कंफर्ट तो है, अगर हम तुम्हारे साथ लिव इन में रहना चाहते हैं तो रिलेशनशिप के आनंद तो ले रहे हैं पर रिलेशनशिप नहीं है, और अगर है तो वो रिलेशनशिप की कितनी लीगल कॉन्सिक्वेंस है। सामाजिक मान्यता मिलना और विधिक मान्यता मिलना तो अलग अलग चीज है। हो सकता है आपके घर के बगल में एक कपल रह रहा हो जो कि शादीशुदा नहीं है मगर साथ में रहते हैं, आपको उससे कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, बहुत बढ़िया। मान लीजिए दोनों के बच्चे भी हो गए, अब दोनों के बच्चे भी हो गए तो आपको इससे प्रॉब्लम नहीं है कि बहुत बढ़िया अपना जीवन करे, और उसके बाद वो लड़ बैठे दस पंद्रह साल बाद। अब ये हुआ कि ये बच्चा तो यार बिना शादी का है, अब वो अपने बाप से कहा कि मेरा यार संपत्ति में हिस्सा तो बाप कह रहा कौन है तू भाई, मैं नहीं पहचानता, चल।
ठीक है, अब वो बच्चा कोर्ट में जाएगा, कोर्ट भी क्या कर ले? कोर्ट कह रहा है भाई मैं तो न्यायिक सोल्यूशन दे सकता हूं, तुम्हारी समस्या सामाजिक है। मैं विधिक सोल्यूशन दे सकता हूं, तुम्हारी समस्या सामाजिक है। तो भैया हमारे हाथ तो बंधे हैं, उसमें जो बहुत क्रिएटिविटी करके कुछ कर सके तो कर सके। तो इसलिए अब हम आते हैं मेन प्रश्न पे आपके, रिश्तों की कहानी। तो जो लोग नौ बजे मजे लेके देखते हैं कि सास बहू के रिश्ते, महक और जुलिया के रिश्ते ऐसे जो देखते हैं, वो अब समझें कि सुप्रीम कोर्ट का रिश्ता पार्लियामेंट के साथ क्या है और पार्लियामेंट का रिश्ता एग्जीक्यूटिव के साथ क्या है और एग्जीक्यूटिव का रिश्ता अन्य कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्टीट्यूशंस के साथ क्या है। इंस्टीट्यूशंस दो तरीके के मुख्यतः हैं देश में, तीन तरीके के कह लें। एक है कन्वेंशनल इंस्टीट्यूशंस, शादी एक कन्वेंशनल है, कस्टमरी इंस्टीट्यूशन है। एक है संवैधानिक इंस्टीट्यूशन जैसे सुप्रीम कोर्ट। अगर सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल 124 constitution में ना हो, जो ये लिखा है there shall be a Supreme Court, Supreme Court होगा नहीं। तो आर्टिकल 124 एक तरीके का गॉडली पावर है जो सुप्रीम कोर्ट का इंस्टीट्यूशन क्रिएट करता है। जैसे जो लोग बाइबल पढ़े होंगे उसमें गॉड कहता है there shall be a light, light आ जाती है। 124 में आपने लिख दिया there shall be a Supreme Court, Supreme Court आ गया। आर्टिकल बावन में आपने लिख दिया there shall be a president, वो प्रेसिडेंट आ गया। आर्टिकल 79 में लिख दिया there shall be a council of ministers और उसका हेड जो है वो प्राइम मिनिस्टर, वो प्राइम मिनिस्टर आ गया। ये सब बातें आपने बना दी, ये है, इसी को constitution कहते हैं। तो एक इंस्टीट्यूशन हो गया सामाजिक, एक इंस्टीट्यूशन हो गया कॉन्स्टिट्यूशनल। ये सारे कॉन्स्टिट्यूशनल यानी कि ह्यूमन मेड इंस्टीट्यूशंस हैं, सारे ह्यूमन मेड है, मगर ये कॉन्स्टिट्यूशनल पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस हैं, let's let's call us that way. और दूसरे जो तीसरा जो इंस्टीट्यूशन है वो है स्टैट्यूटरी, जैसे National Human Rights Commission statutory है, ठीक है ना, माइनॉरिटी कमीशन स्टैट्यूटरी है, सीबीआई स्टैट्यूटरी है, ठीक है, एनआईए स्टैट्यूटरी है, इस तरीके के जो स्टैट्यूट से बनते हैं, ठीक। अब पॉइंट ये है कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्टीट्यूशंस है उनकी इंपॉर्टेंस कुछ ज्यादा है, क्योंकि वो पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस कॉन्स्टिट्यूशनल फंक्शनिंग को वो परफॉर्म करते हैं। तो कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल फंक्शनिंग जो सबसे इंपॉर्टेंट है उनमें एक है इलेक्शन, कंडक्ट ऑफ इलेक्शन। और कंडक्ट ऑफ इलेक्शन इतना इंपॉर्टेंट है कि यदि इलेक्शन फ्री एंड फेयर ना हो तो आपने देखा जम्मू एंड कश्मीर में क्या हो सकता है। यदि इलेक्शन फ्री एंड फेयर ना हो तो आप देख सकते हैं पाकिस्तान में क्या हो सकता है। यदि इलेक्शन फ्री एंड फेयर ना हो तो लोगों का ट्रस्ट अपनी गवर्नमेंट में और गवर्नमेंटल इंस्टीट्यूशन में जीरो हो जाता है। तो गवर्नमेंट और पॉलिटिकल और गवर्नमेंट और, और प्रजा के बीच का रिश्ता जो है वो कभी भी सहज नहीं रह पाता। इसलिए इलेक्शन का फ्री एंड फेयर होना उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना कि आप समझ लीजिए बॉडी में सांस का होना, ठीक है। तो इन constitution ने इसकी इंपॉर्टेंस को समझा और इसीलिए इलेक्शन कमीशन का पद जो है वो कार्व आउट किया आर्टिकल 324 के अंदर में।
इलेक्शन कमीशन में आज की डेट में दो तरह के, के फंक्शनरीज हैं, चीफ Election commissioner और इलेक्शन कमिश्नर्स, ये अलग अलग है। जैसे article 124 constitution of India, supreme court of India, दूसरा चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, तीसरा जजेस of India, supreme court जजेस ऑफ इंडिया। तो चीफ जस्टिस एक अलग इंस्टीट्यूशन है क्योंकि उसके पास चीफ जस्टिस होने के कारण कुछ पावर है, वो पावर नॉर्मल जजेस के पास नहीं है। उसी तरह सुप्रीम कोर्ट एक अलग इंस्टीट्यूशन है क्योंकि न वो सिर्फ अपीलेट कोर्ट है बल्कि वो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट भी है। उसी तरीके से आप आर्टिकल 124 में देखें, जो तीन लोगों को जज बन सकते हैं वही सेम लोग आर्टिकल 217 में, 217 में जो कि कॉरेस्पॉन्डिंग आर्टिकल है 124 का, उसमें वो लोग जज नहीं बन सकते। तो आर्टिकल 124 के अंतर्गत सुप्रीम कोर्ट के जज की जो क्वालिफिकेशन है, एलिजिबिलिटी है किसी इंसान की, वो दूसरी है, और 217 में हाई कोर्ट का जज बनने के लिए जो एलिजिबिलिटी है वो दूसरी है। लेकिन अपॉइंटमेंट फंक्शनरीज 217 और 124 में एक है, कॉलेजियम है और प्रेसिडेंट है, ठीक है ना। तो पॉइंट ये है कि अब यहाँ पे हम ये समझते हैं कि मुद्दा क्या हुआ। मुद्दा ये था कि आर्टिकल 324 में प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने, सॉरी कॉन्स्टिट्यूशनल फेवर्स ने एक व्यवस्था दी कि चीफ Election commissioner की जो appointment होगी और Election commissioner की जो appointment होगी वो होगी आइदर और सिचुएशन है, या तो ये या तो वो, ठीक है ना। तो पहला क्या था कि एक प्रेसिडेंट जो है वो अपॉइंट करेगा किसी भी इलेक्शन कमीशन को। अगर आप एक, अगर आप बोलेंगे तो मैं आपको 324 का क्लॉज 2 जो है वो पढ़ के सुना दूँगा। The Election Commission shall consist of Chief Election Commissioner and such number of other election commissioners as the President may from time to time fix, and the appointment of the, and the, अब ये जो मेन बात है, जो, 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 जो मेन मुद्दा है आज का, appointment of the election commissioner, chief हो या चाहे नॉर्मल हो, subject to the provisions of any law made by, made in that behalf by parliament be made by the president. यानी इसका ये जो दूसरा पैराग्राफ है, तीसरा पैराग्राफ है 324 दो का, वो कहता है कि appointment होगा जो इलेक्शन कमीशन का या चीफ Election commissioner का, वो जब तक कि पार्लियामेंट कोई लॉ न बना दे तब तक वो प्रेसिडेंट करेगा। जिस दिन पार्लियामेंट ने लॉ बना दिया प्रेसिडेंट के पास से वो पावर चला जाएगा। वो पावर जो भी लॉ बना के मैकेनिज्म लाएगा पार्लियामेंट, वही मैकेनिज्म फिर फंक्शन करेगा for the appointment of the election commission. तो अभी तक क्या व्यवस्था थी कल से पहले तक, क्योंकि कल ये एक्ट बन गया, आपको पता है, उसको लोकसभा से पास करवा दिया गया, appointment of Election Commissioner act जिसको आप कह रहे हैं, हम आप कह रहे हैं जिसको, ठीक है ना। तो अब उसमें क्या व्यवस्था होती थी कि 324 के अंदर में जो, जो एग्जीक्यूटिव होता था, यानी प्राइम मिनिस्टर और कैबिनेट ऑफ मिनिस्टर्स, वो क्या कहते थे कि अरे यार ऐसा करो, इनको बना दो, अपने आदमी फेवर का लोग रखते थे कि भाई इनको बना दो, इनको बना दो। एक इलेक्शन तो एक नॉर्मल सी प्रक्रिया है, उसमें क्या करना है, आ, खाली आकर के डेट ही तो फाइनलाइज करने हैं, बाकी तो अपरेटस दुनिया भर में है। तो टीएन सेशन साहब ने आकर के इस कंसेप्ट को थोड़ा सा डिस्टर्ब कर दिया। वो आकर के बैठ गए छाती पे।
टीएन सेशन का रोल बहुत जरूरी है इसको समझने के लिए, जो सुप्रीम कोर्ट ने आर्ग्यूमेंट लिया है इंडिपेंडेंस ऑफ Election Commissioner का, इसलिए ये ध्यान में रखना चाहिए। टीएन सेशन को जो गवर्नमेंट अपॉइंट की वो उसी के छाती पे चढ़ बैठे, उन्होंने कहा कि निकालो कोड ऑफ कंडक्ट, निकालो ये निकालो वो निकालो, वो लगे इलेक्शन को अपने तरीके से फ्री एंड फेयर बनाने में। इसका ये मतलब होता है कि अगर अपॉइंटेड पर्सन हो और अगर वो उसका विल है, वो स्ट्रांग आदमी है, वो मैन ऑफ जिसे कह लीजिए प्रिंसिपल है, तो उसका appointment किसने किया उससे फर्क नहीं पड़ता, वो यस मैन नहीं बनेगा, क्योंकि वो ये जानता है कि ये पोजीशन कॉन्स्टिट्यूशनल है, किसी की खैरात नहीं है, मैं इसलिए अपॉइंट किया गया क्योंकि मेरे अंदर वो काबिलियत थी। ठीक, तो आपको टेन्योर का सिक्योरिटी और ये सब मिलना चाहिए, वो Art.324 में अगर आप देखेंगे तो वो सब दी गई है, ठीक है ना, सिक्योरिटी और ये सब की बातें भी हम नहीं करते। तो अब होता ये था कि प्रेसिडेंट साहब जो थे वो कैबिनेट मिनिस्टर्स की मीटिंग होती थी, वो कहते थे यार इलेक्शन कमीशन का पोस्ट खाली हो रहा है, 324 में हमें अपॉइंट करना है। तो प्रेसिडेंट का मतलब आपको पता है कि भारतीय संविधान के अंतर्गत प्रेसिडेंट एक पोजीशन है, लेकिन उसका ब्रेन, प्रेसिडेंट की पोजीशन आर्टिकल 52 है, लेकिन उसका ब्रेन जो है वो आर्टिकल 79 है। यानी प्रेसिडेंट को एड एंड एडवाइस करने के लिए काउंसिल ऑफ मिनिस्टर मिल गया। अगर एड एंड एडवाइस नहीं है तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर बेकार हो जाएगा और प्रेसिडेंट दोनों ही बेकार हो जाएंगे। क्योंकि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर खुद कुछ कर नहीं सकता, प्रेसिडेंट बिना एड एंड एडवाइस के कुछ नहीं कर सकता। तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर ने अगर कुछ डिसाइड किया है तो उसको परफॉर्म करेगा थ्रू प्रेसिडेंट, और प्रेसिडेंट को कुछ करना है तो कहेगा भैया बताओ क्या करना है। आप समझ रहे हैं? तो दोनों एक दूसरे के ऊपर निर्भर है। ये कॉन्स्टिट्यूशनल व्यवस्था दी गई है। तो यदि आपको कोई भी एक्शन लेना है एग्जीक्यूटिव को, तो वो in the name of president ही होगा, ठीक है ना। एग्जीक्यूटिव एक्शन की बात कर रहा हूं मैं, पार्लियामेंट्री लेजिस्लेटिव एक्शन की बात नहीं कर रहा। क्योंकि aid and council of minister का पर्पज ही है एड एंड एडवाइस करना। आप समझ रहे हैं ना, यहीं से आपकी पावर आती है, क्योंकि सारे एग्जीक्यूटिव फंक्शंस का जो स्वामी है वो तो प्रेसिडेंट है, और तो प्रेसिडेंट स्केलेटल है, उसकी जो एनिमिटी है या एनिमेशन है वो 79 है। इसीलिए ये क्वेश्चन बनता है कि रियल कौन है और डिफैक्टो कौन है एग्जीक्यूटिव हेड इंडिया में। ये आता है ना कि भाई डिज्यूरे कौन है, तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है एग्जीक्यूटिव हेड। फिर आता है डिफैक्टो कौन है, तो भैया प्रेसिडेंट ये प्राइम मिनिस्टर है, क्योंकि वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का हेड है। क्योंकि डिज्यूरे आप क्या ही कर लोगे जब तक डिफैक्टो वाला बोला भैया ये करो, अगर वो आपको कुछ कह ही नहीं रहा है करने का तो आप बैठे रहो। क्यों वो बैठे रहो? क्योंकि प्रेसिडेंट डायरेक्टली इलेक्टेड बॉडी नहीं है और ये जो गवर्नमेंट आई है ये इलेक्ट होके आई है। So council of minister will of people है। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का डिसीजन ये decision of the people of India है।
ठीक है। तो इसलिए decision of people of India को मैनिफेस्ट करने के लिए आपको प्रेसिडेंट का इंस्ट्रूमेंटलिटी बनाया गया। अब ये क्यों किया गया? क्योंकि हमारे यहाँ वेस्टमिनिस्टर गवर्नमेंट को फॉलो किया जाता है। अब हम कुछ, चूंकि उस समय के जो पार्लियामेंट्री, पार्लियामेंट लोग लिख रहे थे वो उसी सिस्टम का पार्ट थे, तो उनको दुनिया भर में उन्होंने स्टडी करा, उन्होंने कहा यार यही चल रहा है। जैसे जब अमेरिकन constitution जब बन रहा था और जो इंडियन constitution बन रहा था, उनके अगर आप कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को स्टडी करें तो आप पाएंगे दोनों के अप्रोच में डिफरेंट था। जैसे इंडिया ने, आप देखिए आज भी पीएचडी, पीएचडी ही कहते हैं हमारे यहाँ। अगर आप पूछ लीजिए कि भाई जरा हिंदी में क्या कहते हैं, मुझे तो नहीं पता है। तो भैया वो वहां पे उन्होंने पीएचडी को हटा करके अमेरिका में एसजेडी कर दी। वो यहाँ पे पहले हम ब्रिटेन में रीडर, लेक्चरर और प्रोफेसर होता था पोजीशन का नाम, अमेरिकन ने हटाया, उन्होंने सब assistant professor, associate professor, professor. तो अमेरिकन ने एक दूसरी रास्ता लगी। उनका जो, जो अमेरिका की, जो ब्रिटेन की रानी है, वो सोलह सौ, सिक्सटीन एटी नाइन का जो बिल ऑफ राइट्स और उसके पहले की जो कहानी, अब मैं वो फिर कभी बात करेंगे। उन्होंने पहले ही, उन्होंने ये कहा कि भाई रानी को रखने की क्या जरूरत है, अगर वो है, वो, वो खाली एक टाइटुलर हेड है, तो उन्होंने अपने constitution में कहा नहीं हमारा प्रेसिडेंट जो है वो टाइटुलर हेड नहीं होगा, उसके पास रियल पावर होगा, वो जिसको चाहे साला अपॉइंट कर दे। तो एग्जीक्यूटिव मतलब रियल एग्जीक्यूटिव, ये नहीं गेम चलेगा कि टाइटुलर हेड कोई और है, रियल हेड कोई और है, काहे का ये शराट, कोई शराट नहीं है। President of India, president of America executive head होगा, उसको डायरेक्ट इलेक्ट किया जाएगा और वही डायरेक्ट पावर को एंजॉय करेगा। कोई ये शराड क्रिएट करने की, बाईपास क्रिएट करने की जरूरत नहीं है। अमेरिका इस रास्ते पे चला गया, जबकि अमेरिकन जो थे वो अपने आप को बड़ा खुशी खुशी मानते थे कि we are proud to be British colony, क्योंकि वो तो यूरोपियंस थे। जॉर्ज वॉशिंगटन और ये लोग they used to take pride. अगर वो स्टैम्प एक्ट नहीं आता ये ब्रिटिशर्स के द्वारा, तो आज अमेरिका अभी भी उन्हीं का पार्ट होता है, जैसे ऑस्ट्रेलिया है, जैसे न्यूजीलैंड है, कॉमनवेल्थ का पार्ट होता है। अमेरिका कभी इंडिपेंडेंट कंट्री नहीं बनता। ठीक, तो अब इंडिया में क्या है कि ये जो टाइटुलर हेड और ये हेड है, क्योंकि हमने वही का वही ले लिया, थोड़ा सा क्रिएटिविटी नहीं की, या जो उस समय के जो लोग जो, जो थे, अब इंडियंस की एक नेचर भी है, वो उस पर हम नहीं जाते, तो उन्होंने इस, इस सिस्टम को एक्सेप्ट कर लिया। उन्होंने कहा हमारे यहाँ भी यही होगा, रानी की जगह चूंकि हम रिपब्लिक बन रहे हैं तो रानी नहीं होगा, प्रेसिडेंट होगा, प्रेसिडेंट मगर टाइटुलर हेड होगा और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होगा जो इलेक्ट होकर आएगा। मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जैसे वहां पे चुनते हैं वैसे यहाँ भी चुनेंगे, पार्टी का हेड और ये वो, अरे एमपी का हेड और वही प्राइम मिनिस्टर। तो अब ये है कि आर्टिकल 324 में जब प्रेसिडेंट को अपॉइंट करना है तो मैंने ये सारी व्याख्या इसलिए दी कि वो बेसिकली काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के बिना अटेम्प्ट नहीं कर पाएगा। अब क्वेश्चन ये उठ गया कि अगर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स जो कि will of the people के को मैनिफेस्ट करता है और will of the people का को एम्बॉडी करता है, उसकी वैलिडिटी अगर इलेक्शन से आती है और वो इलेक्शन को धांधली कर दे, इलेक्शन को फ्री एंड फेयर ना होने दे, क्योंकि उसके द्वारा अपॉइंटेड बंदा ही इलेक्शन कंडक्ट करा रहा है, तो तो ये प्रॉब्लम का घर है।
वो कभी अपना पोजीशन उसका इलेक्शन जाएगा नहीं। मगर आप ये अज्यूम कर रहे हो कि इलेक्शन किसी चीफ Election commissioner और Election commissioner को बताने से पूरा देश का इलेक्शन करप्ट हो जाएगा, ये असंभव है, असंभव है। इतने इंसान होते हैं कि वो एक ना एक जो है ना वो खड़ा हो जाता है, यार मैं नहीं करूंगा, क्योंकि कोई ना कोई हमारे जैसे लोग होते हैं जिनका ब्रेन जो है ना वो हिला हुआ रहता है, वो खड़े हो जाएंगे, हमसे नहीं होगा भैया। और जहां कोई खड़ा, हाँ सेल्फ Respect, हाँ सेल्फ रिस्पेक्ट, इंटेग्रिटी, ये है वो है, वो, वो, वो भगवान उनको बना के भेजता है।
Self respect, self respect.
ऐसे लोग, ऐसे लोग लट खाने के लिए बजे होते हैं, गरीबी में मर जाते हैं, मगर ये बनते हैं, ये इनको बनाया जाता है विशेष तौर पे। ये लोग, ये लोग कह लीजिए डिवाइन चेक्स एंड बैलेंसेस है सिस्टम के, ठीक है ना। एक है constitutional checks and balance, these kind of people are divine checks and balances in the system, जो खड़े हो जाएंगे कि नहीं यार नहीं होगा। अब आप आ, मोदी साहब के केस में देख लीजिए, एक इब्राहिम साहब थे उस समय के इंटरनल ब्यूरो, इंटेलिजेंस ब्यूरो के हेड थे या कुछ इंपॉर्टेंट पोजीशन पे थे। तो उस समय जब ये चल रहा था गुजरात हाई कोर्ट में कॉन्ट्राडिक्टरी एफिडेविट फाइल हुई कि ये जो इशरत जहां है ये टेररिस्ट है या ये क्या है, उसमें आईबी ने कुछ कहा और सीबीआई ने कुछ कहा, कॉन्ट्राडिक्टरी स्टेटमेंट हुई। तो जो इब्राहिम साहब थे उनके ऊपर प्रेशर कहा गया कि आप भी भाई टो करो सीबीआई के लिए, उन्होंने कहा नहीं। सो पीपल are there. एक तो ये है नेचुरल चेक्स एंड बैलेंसेस। अब इंस्टीट्यूशनल चेक्स एंड बैलेंसेस वही है कि भाई आप तो प्रेसिडेंट होकर अपॉइंट कर रहे हो, तो जो सुप्रीम कोर्ट चला गया वो नेचुरल चेक्स एंड बैलेंसेस को उसने कभी एग्जामिन नहीं, वो इंस्टीट्यूशनल चेक्स एंड बैलेंसेस में घुस गए। उन्होंने ये कहा कि Art.324 में चूंकि प्रेसिडेंट अपॉइंट कर रहा है और आपसे ये जब constitution बनाया गया था तो ये कहा गया था कि आप आज नहीं तो कल एक पार्लियामेंट के द्वारा लॉ बना करके स्पष्ट विधि बताएंगे कि कैसे अपॉइंट होगा इलेक्शन कमीशन, आपने बनाया नहीं वो आज तक। ऐसी कई प्रोविजंस हैं constitution में जो उन्होंने खुद भी एनालाइज किया, जहां पे ये व्यवस्था थी कि भाई subject to the law made by the parliament, because नई नई पार्लियामेंट बनी थी 1950 में तो आपका constitution आया, उन्नीस सौ बावन में आपकी गवर्नमेंट बनी, उन्नीस सौ इक्यावन में शायद इलेक्शन हुआ था पहला, अक्टूबर अक्टूबर के आसपास। सो पॉइंट ये है कि जब पार्लियामेंट नई नई बनी है तुरंत सारे लॉ तो बना नहीं दी कि उस समय के कुछ लोकल प्रॉब्लम भी रहे होंगे, उस समय के कंटेम्प्रेरी प्रॉब्लम्स रहे होंगे, तो वो व्यवस्था दी गई कि जैसे जैसे चीजें बढ़ेंगी, चीजें इवॉल्व होंगी, हम वैसे वैसे पार्लियामेंट लॉ बनाता जाएगा। मगर ये पार्लियामेंट का विवेक था और कोई मैंडेमस का रिट इशू नहीं किया जा सकता सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, जो जो पार्लियामेंट को ये कहते कि भैया ये लॉ का ही नहीं बना रहे हो, constitution में तो लिखा है। तो सुप्रीम कोर्ट को ये बात पता थी, तो सुप्रीम कोर्ट ने उस याचिका, जनहित याचिका में क्या किया, उन्होंने ये याचिका तो एक्सेप्ट कर ली, उन्होंने कहा यार बात तो सही है, और उन्होंने अपना एनालिसिस किया, जो भी उनके एनालिसिस का पार्ट था, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली से आए, फिर वो प्रोविजन को एनालाइज किया जिसमें कि सब्जेक्ट टू the law लिखा हुआ है। उसके बाद इंडिपेंडेंस ऑफ इलेक्शन कमीशन की उस पर आए, उन्होंने कि इंडिपेंडेंस क्यों जरूरी है और इंडिपेंडेंस नहीं होगी तो बड़ा वो हो जाएगा, प्रॉब्लम हो जाएगा, इसलिए उन्होंने इसको इंडिपेंडेंस ऑफ इलेक्शन कमीशन के नाम पे उन्होंने अंत में यह फैसला दे दिया कि अभी तक की जो व्यवस्था चल रही है जिसमें प्रेसिडेंट अपॉइंट करता है इलेक्शन कमीशन को, क्योंकि लॉ नहीं है, वो व्यवस्था को हम नहीं मानेंगे।
which I think should not have been done by the Supreme Court. Let me be let me be very honest. आपको नहीं जाना चाहिए था, क्योंकि इंस्टीट्यूशनल चेक्स एंड बैलेंसेस और नेचुरल चेक्स एंड बैलेंसेस हर समाज में रहते हैं। भारत इतना विविध देश है, इतना विविध देश है कि आप उसमें इतनी बड़ी धांधलीबाजी सिर्फ चीफ इलेक्शन कमीशन अपॉइंट करके नहीं कर सकते। और मैंने फिर कहा कि अनलाइक सुप्रीम कोर्ट, जो रिश्ते हैं सीईसी के और प्रेसिडेंट के, वो रिश्ते तो सेम नहीं है। जैसे हाई कोर्ट को ही आप देख लें, हाई कोर्ट का रिश्ता जो है और जो आप देखें अगर स्टेट लेजिस्लेचर का रिश्ता पार्लियामेंट के साथ तो 246 में दिया हुआ है, 248 में दिया हुआ है या 245 में दिया हुआ है, लेकिन हाई कोर्ट का रिश्ता सुप्रीम कोर्ट से क्या होगा ये तो नहीं दिया। क्या हाई कोर्ट का जज जो है वो इंडिपेंडेंट है सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया से? नहीं, उसके मातहत है, क्योंकि उसका वो ट्रांसफर भी करते हैं, वो अपॉइंट करते कि फलाना मद्रास हाई कोर्ट का बंदा जाकर के अब एमपी हाई कोर्ट में बैठेगा, ठीक है ना। तो आपका वो रिश्ता तो जुडिशियल फेडरलिज्म अलग है, स्टेट फेडरलिज्म अलग है, या लेजिस्लेटिव फेडरलिज्म अलग है इंडिया में। तो ये सुप्रीम कोर्ट को नहीं करना चाहिए था, पर सुप्रीम कोर्ट ने किया। और जुडिशरी के जज के बन जाने से इंस्टीट्यूशनल चेक्स एंड बैलेंसेस कैसे मेंटेन हो जाता है, कैसे मेंटेन हो जाता है, ठीक है ना। बेसिकली जब वो कह रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर हुआ तो ये एग्जीक्यूटिव को रिप्रेजेंट करता है, लीडर ऑफ अपोजिशन हुआ तो ये पार्लियामेंट को, लेजिस्लेचर को रिप्रेजेंट करता है। तो उन्होंने कहा तीनों विंग को हम, हम जो है इन्वॉल्व करेंगे अपॉइंटमेंट के लिए, judiciary through CJI, executive through prime minister, legislature through the opposition leader. ठीक, पर प्रश्न ये है कि फिर आपने सीजेआई के अपॉइंटमेंट में ऐसा क्यों नहीं किया, वहाँ कॉलेजियम बना दिया आपने। ये, ये जो दोहरा रवैया है, जी आप
मैं यही क्वेश्चन पूछने वाला था साहब कि एक बात बताइए, मेरे दो क्वेश्चंस थे कि अगर पार्लियामेंट एंटर करना शुरू कर दे हाई कोर्ट वाले मामले में, relation between high court and supreme court, क्योंकि लिखा हुआ नहीं है, क्योंकि बहुत सारी चीजें नहीं लिखी हुई हैं।
करेक्ट,
इसी तरीके से कॉलेजियम अगर नहीं, मतलब अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस जो है वो एक ऐसा बंदा है कि मतलब एज रिकमेंडेड जो एलिजिबल पर्सनैलिटी वाला हो, ठीक है, उसको तो डिफाइन तो कॉलेजियम भी लिंक कर रखा हो, तो 92 93 के अंदर मेरे ख्याल से आया था और जबरदस्ती इंप्लीमेंट किया गया था क्योंकि कॉम्प्रोमाइज हो सकती थी पोजीशन उसकी।
किसकी?
अ, ज, मतलब मतलब जज के मामले में कि पॉलिटिकल प्रेशर के अंदर जजेस आ जाते हैं, जजेस की अपॉइंटमेंट जो भी पहले होती थी उसके बाद, और ये सुप्रीम कोर्ट कैसे फिर एनजेएसी को रिजेक्ट कर रहा है, अपने ही मामले में कॉन्ट्राडिक्टरी कॉन्ट्राडिक्शंस क्रिएट कर रहा है कॉलेजियम के मामले में, और ये appointment ऑफ हम्म
देखिए ऐसा है अरे भाई, कॉलेजियम पे हम एक स्पेशल एपिसोड कर लेंगे, वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, मगर हम करेंगे। कॉलेजियम एक सेफगार्ड था, एक इंटरप्रिटेशन है, लेकिन फिर कभी बात करेंगे। देखिए ऐसा है कि बात यहाँ पे मैं वही कह रहा हूँ, तो जब चीफ जब जजेस ने ये लिख दिया कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को बनाइए और तीनों विंग मिल करके जुडिशियल, भाई आप जब इलेक्ट इलेक्ट हो नहीं रहे हो तो आपका इलेक्शन में कोई रोल नहीं होना चाहिए। और जब ऑलरेडी एक ये कन्वेंशन था कि जो लीडर ऑफ अपोजिशन को पता ही होता था, जो उस समय की कमेटी क्या थी अब मुझे वो पता नहीं है, तो लीडर ऑफ अपोजिशन तो भाई अपोजिशन तो होता ही इसी सब के लिए ना, चेक्स एंड बैलेंसेस है अपोजिशन की। वो अगर एग्जीक्यूटिव कोई बदमाश काम कर रहा है पार्लियामेंट में, वो भी है, उनको तो रिपोर्ट मिल जाएगी कि अपॉइंट हो रहे हैं, और अगर कोई अपना बंदा ला रहे हैं तो वो ह्यू एंड क्राई मचाएँगे, लोगों को शोर मचाएँगे। ये तो फिर will of the people से डिटरमाइन होगा, क्योंकि इलेक्शन कमीशन के पास इतनी पावर नहीं है कि वो पूरे के पूरे इलेक्शन के लोगों को वोट डलवा दे उनके मर्जी के बिना। अगर ऐसा होता तो इंदिरा गांधी जी जब उन्होंने इमरजेंसी लगाई, उसके बाद जब इमरजेंसी के बाद इलेक्शन हुआ तो इंदिरा गांधी जी हार गई। तो आप कोई ऐसा appointment से वो नहीं हो जाता है कि आप जो है पूरा का पूरा इलेक्शन को ही ट्वीक कर सको, क्योंकि इसमें स्टेट्स इन्वॉल्व होते हैं। स्टेट में अलग अलग आइडियोलॉजी के स्टेट्स है इंडिया में। साउथ में कह रहे हैं हम सनातन मिटा देंगे, नॉर्थ में कह रहे हैं कि सनातन ही हमारा जो है पूरा आइडेंटिटी है। अब एक मिटाने की बात कर रहा है, एक क्या उसके बिना एग्जिस्ट ही नहीं करते हैं। तो इतनी जो ये ब्यूटी ऑफ इंडियन डेमोक्रेसी है कि इतनी खूबसूरती से यहाँ पे दोनों को एग्जिस्ट करेंगे। अभी मिलेंगे स्टालिन से प्रधानमंत्री ना, तो शॉल भी पेट करेंगे कि आप सनातन को बचाने के लिए आए हो, ये रहा शॉल आपको, और प्रधानमंत्री जी उनको गले भी लगाएँगे, आप डिस्ट्रॉय करना चाहते हो सनातन को, आपका welcome है, आइए बैठिए। ये खूबसूरती सिर्फ यही एग्जिस्ट हो सकती है, आप समझ रहे हैं। आप और कहीं जाएँगे तो गर्दन उठा लेगा, यहाँ पे शॉल पहनाएँगे, माला भी पहनाएँगे कि आइए आइए, आप सनातन को बर्बाद करना चाहते हैं, आपका स्वागत है। अच्छा अच्छा, आप सनातन को रिवाइव करना चाहते हैं, आपका भी स्वागत है। तो ये चलता रहेगा। This is the beauty of, मैं इसको बड़ा खूबसूरती से देखता हूँ जब वो बयान देते हैं और जनता जो है सुन करके वो यूट्यूब पे आती है, गालियाँ देके चली जाती है, सो जाओ, हो गया काम हो गया। ये खूबसूरती है इस देश की। सनातन को गाली दो, मजे से गाली दो, और उसके बाद लोग भी कहेंगे हाँ यार ये आदमी बड़ा दुष्ट है यार, सनातन को गाली दिया इसने उसके बाद। लेकिन ये है हिंसा एक भी नहीं होगी। ये है भारत की खूबसूरती, ये है हमारे जो, जो वैदिक संस्कार हैं, जो हमारे चार्वाक संस्कार हैं, जो हमारे पौराणिक संस्कार हैं, उपनिषद के संस्कार हैं कि देखिए पीस बनाना इंसान को पीसफुल, चूँकि नेचुरल जो है ना इंसान बहुत वॉयलेंट है, नेचुरली हम आप वॉयलेंट लोग हैं, जानवर का पार्ट है ना, इसी सिस्टम का पार्ट है ना। लॉ आर्टिफिशियल होता है और वॉयलेंस नेचुरल होता है। तो हम स्वाभाविकतावश देखिए वॉयलेंट लोग हैं, लेकिन भारत की ये जो थ्योरी आई इसने हमारी वॉयलेंस को इतना दबा दिया, इतना दबा दिया कि हमारे यहाँ गौतम बुद्ध और जैन पैदा होने लगे जो कह रहे हैं भैया मुंह पे इधर रख लो कहीं कोई कीड़ा ना घुस जाए साला। तो जो देख सकते हैं उसकी मृत्यु ना हो जाए, माइक्रो ऑर्गेनिज्म उनके बेचारे बस की बाहर की बात थी, तो मरना माइक्रो ऑर्गेनिज्म कोविड के फॉर्म में अंदर आ गया तो प्रॉब्लम हो जाएगी। लेकिन जो कर सकते थे अपनी क्षमता के अनुसार किया, पीस के उस रास्ते पे चले गए। दुनिया में पीस देने का काम कोई किया है और कोई कर सकता है सच्चा पीस।
सच्चा पीस। पीस का मतलब एग्जिस्टेंस ऑफ हार्मनी। पीस को डिफाइन करना बहुत टफ हो जाता है। पीस का मतलब existence of harmony not between humans और among humans, peace of harmony between environment and humans, environment and ecology, ecology and humans, humans and humans. This is all peace, which is a very difficult concept. Anyways, so the point I am saying कि ये जो डिसीजन आया था ये डिसीजन ठीक नहीं था, जुडिशरी को नहीं जाना चाहिए था इस पार्ट पे। और, अ, ये तो ये भी हो सकता था ना कि भाई लीडर ऑफ अपोजिशन और जो क्या आप जब एक बात बताइए, अपॉइंटमेंट जुडिशियल फंक्शन है, अपॉइंटमेंट तो एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन है साहब। अब कोई अगर चीफ इलेक्शन कमीशन जा करके इलेक्शन पिटीशन डाल दे कि भाई हमारी अपॉइंटमेंट में धांधली हुई है, सामने वाले को गलत अपॉइंटमेंट किया गया, अब चीफ जस्टिस उसका खुद का पार्ट है, तो क्या चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को कोर्ट में खींच लोगे तुम? कहां है लीगल रेमेडी? आप समझिए ना इसकी दिक्कत। मान लीजिए हरिमोहन जी भी एक election commission, chief election commission या इलेक्शन कमीशन का मेंबर बनना चाहते थे और मैं भी इलेक्शन कमीशन का मेंबर बनना चाहता था, हरि सिंह मोहन जी की जुगाड़ बैठ गई, वो बन गए। मैंने कहा यार हरि जी तो वो क्वालिफाइड नहीं है जितना क्वालिफाइड मैं हूं, अब मेरे पास क्या रेमेडी है, मैं कहां जाऊंगा? भाई मैं कोर्ट में गया, सुप्रीम कोर्ट कह रहा है हेलो इसमें सीजीआई पार्ट है, भाई सीजीआई सुप्रीम कोर्ट खुद का पार्टी कैसे बन सकता है? और अगर सीजी अगर सुप्रीम कोर्ट ही उसका पार्ट है या पार्टी है तो फिर सुप्रीम कोर्ट अपना मैटर खुद तो नहीं सुन सकता। ये तो प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस का बेसिक है, ऑडी सॉरी कि you can not be जज इन योर ओन कॉज। और सारे के चूंकि सीजीआई को आपने बना दिया, इसका प्रॉब्लम क्या है कि सारे के सारे जो जज हैं वो भले जुडिशियली हम फर्स्ट अमंग इक्वल्स है, लेकिन एडमिनिस्ट्रेटिवली तो वो मातहत है, अ, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के, क्योंकि जो अलोकेशन है, जो अरुण मिश्रा जी के केस में या जस्टिस मिश्रा ही थे उस समय, उनके केस में जो, जो जजेस आ गए थे, जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, वो तो यही था ना मैटर, एडमिनिस्ट्रेटिव मैटर के अगेंस्ट में आए थे कि भाई अलोकेशन ऑफ जो केसेस हो रहे हैं उससे वो सेटिस्फाइड नहीं थे। तो अलोकेशन ऑफ केसेस करने का काम तो जुडिशियल चीफ जस्टिस के पास है, वही अलोकेट करेगा कौन कौन सा मैटर सुनेगा। तो पॉइंट ये है कि आपने सीजीआई को बना तो दिया, पर आपने सोचा उसके कॉन्सिक्वेंस क्या होंगे। You have deprived a person of any legal remedy if there was, और कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी, because कि भाई इलेक्शन कमीशन बनने का एस्पिरेशन देखना तो किसी भी आईएएस ऑफिसर का फंडामेंटल राइट होगा। कोई सेक्रेटरी बन गया तो वो चाहता है कि हम भी कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन पे जाएं यार, हम जरा टाई लगा करके आज इलेक्शन होगा, और हम भी जरा जब इलेक्-, जब ये गवर्नमेंट कोड ऑफ कंडक्ट लग जाता है सारा पावर तो इलेक्शन कमीशन, हम भी जरा, अ, एसपी को ट्रांसफर करें और एसएचओ को डांटे, कैसे कर दिए तुम हटो तुम्हारा ट्रांसफर, वो पावर हम भी इंजॉय करें, साला नाम आ जाएगा, कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन है, हिस्ट्री में हो जाएंगे हम। आपने वहां गेम कर दिया, आप हरिमोहन जी को जुगाड़ पे बैठा दिया, Abhishek Mishra को लगा दिया। Abhishek Mishra का कहा जाए रेमेडी के लिए, तो पता चला भाई कहीं नहीं जा सकते, आप रेमेडी ले सो, लीगल वैक्यूम क्रिएट कर दिया आपने।
तो this was I think in my humble opinion, I have immense respect for judiciary और uh, सारे जजेस के लिए बहुत इमेंस रिस्पेक्ट है, but with as a professor my submission is that it was an erroneous judgment. You shouldn't have intervened in that. You may have given a direction कि भाई कराइए, देखिए लोगों का विश्वास बहाल रहे, तो एग्जीक्यूटिव की ज़िम्मेदारी थी, लेजिस्लेचर की ज़िम्मेदारी थी, अपोजिशन की ज़िम्मेदारी थी, इसको इसको ले जाके पॉलिटिकली फाइट आउट करते, इसको जुडिशियली फाइट आउट नहीं करते, जाके बोलते जनता में नहीं कर रहे हैं, इलेक्शन कमीशन बेईमान अपॉइंटमेंट करते हैं, इलेक्शन फेयर नहीं हो रहा, जैसे ईवीएम पे उठाते हैं ना, उसी तरीके से उठा देते कि ईवीएम तो छोड़ो, ईवीएम के mummy papa chief election commission है, वही साले वो करप्ट है। तो आप और इसको इलेक्टोरली जीत सकते थे, जनता आपके अगेंस्ट में वोट करती, ठीक है ना, क्योंकि जनता का वोट अगर रिफ्लेक्ट नहीं होता ना तो जनता रिवोल्ट कर देती है। और 1989 जो इंडिया में हुआ वो इस बात का गवाह है कि यदि आप इलेक्शन को ट्वीक करोगे तो आप फिर परिणाम भुगतोगे। जम्मू एंड कश्मीर आज तक शांत नहीं हो पाया आपकी परिणाम भुगतने का कि आपने एमएलए को हरवा दिया और ज़बरदस्ती डिक्लेयर करवा दिया। तो that was it. और उसको फिर आज सुप्रीम कोर्ट ने, सॉरी पार्लियामेंट ऑफ़ इंडिया ने जो ये डिसीज़न था इसको, चूँकि सुप्रीम कोर्ट ने ये कह दिया था कि जब तक पार्लियामेंट का लॉ नहीं ला रहे हो अब आप ऐसे अपॉइंट करोगे। उन्होंने कहा पार्लियामेंट में अब अब जो कमेटी होगी वो कमेटी में लीडर ऑफ़ अपोजिशन होगा, हम हम होंगे यानी चीफ जस्टिस होगा और आप प्राइम मिनिस्टर होंगे। तो वो बेसिकली लॉ बन गया। अब आपने लॉ बना दिया ना, आपका काम तो डिसाइड करने का था, आपने कॉन्स्टिट्यूशनल से इतर जाकर के, ये तो Art.324 में नहीं लिखा था कि सीजीआई पार्टिसिपेट करेगा, आपने एक इलेक्टोरल कॉलेजियम बना दिया for the electoral for the appointment of election commission, आपने एक कॉलेजियम बना दिया। तो वो प्रॉब्लम का घर था। तो वो अब आप जो सिस्टम चल रहा था उसको आपने डिस्टर्ब कर दिया। तो फिर सुप्रीम कोर्ट पार्लियामेंट ने लॉ बनाया और जो सुप्रीम कोर्ट की ये थी कि जब तक पार्लियामेंट लॉ नहीं बनाती है तब तक ये व्यवस्था चलेगी, उसको खत्म कर दिया। अब नई व्यवस्था के अंतर्गत सेक्शन सेवन जो आप पढ़ेंगे या सेक्शन तीन कमेटियाँ हैं उसमें बनी गई, एक है सर्च कमेटी, एक है सिलेक्शन कमेटी। appointment अब सिलेक्शन कमेटी करेगी, सर्च कमेटी बनेगी ढूँढने के लिए कौन कौन बन सकता है, और सर्च कमेटी के बाद नाम आ जाएगा सिलेक्शन कमेटी के पास जाएगा। सिलेक्शन कमेटी में जो होंगे वो होंगे आपका प्रधानमंत्री जी, एक यूनियन मिनिस्टर जो कि प्रधानमंत्री अनुमोदित करेंगे, और एक opposition of leader of opposition. यदि लीडर ऑफ़ अपोजिशन का स्टेटस नहीं है किसी के पास, क्योंकि अभी दो बार की पार्लियामेंट में ये देखा जा रहा है कि किसी के पास नहीं है, ten percent of the total जो इलेक्टेबल सीट्स हैं वो होनी चाहिए आपके पास पार्लियामेंट की। तो आप जानते हैं कि 543 पे इलेक्शन होता है तो चौवन के करीब करीब सीट बनती है। तो चौवन सीटें जब आपके पास नहीं होंगी तो आप लीडर ऑफ़ अपोजिशन नहीं बन पाएँगे। जब आप लीडर ऑफ़ अपोजिशन नहीं बन पाएँगे तो आप फिर बैठ ही नहीं सकते इसमें, क्योंकि इसमें तो कह रहा है लीडर ऑफ़ अपोजिशन। अब लीडर ऑफ़ अपोजिशन के स्टेटस के लिए आपको चौवन सीटें चाहिए, तो चौवन सीटें आपके पास होंगी नहीं, लीडर ऑफ़ अपोजिशन नहीं होंगे, तो फिर ये भी एक बवाल हो जाता है कि फिर खाली प्रधानमंत्री जी अकेले मज़े ले रहे हैं, किसी को बता नहीं रहे <laughs> तो वो बड़ा बवाल होता है। तो इसलिए फिर और फिर ये भी है कि भाई आपको भरोसा, तो इलेक्शन में भरोसा भी बहुत ज़रूरी है, कुछ चीज़ें दिखा के करनी पड़ती हैं, तो उसको उसको जो है बाईपास करने के लिए ये व्यवस्था दी गई है कि भाई ऐसा है कि अगर नहीं आप जीत पा रहे हो सीटें तो लार्जेस्ट पार्टी, कल को मान लीजिए बीजेपी साढ़े चार सौ सीट सीट जीत ले, जैसे कांग्रेस ने 400 से प्लस जीते जीत ली थी और सामने वाले के पास 10 सीट है, तो उसको भी आओ आओ बैठ जाओ भैया, देख लो किसको बना रहे, अपना व्यू दे दो कि किसको अपॉइंट करना है। तो ये व्यवस्था कर दी गई है और ये एक मेरे ख्याल से वाटरशेड मूवमेंट है और पार्लियामेंट को ज़रूरत नहीं पड़ती अगर चीफ जस्टिस अगर जो है जुडिशरी इसको जो है डिसाइड नहीं करती। मुझे नहीं लगता था इसको डिसाइड करना चाहिए था, जो चल रहा था चलने देते, ऐसी कोई बड़ी वो इसमें कॉन्स्टिट्यूशनल इमरजेंसी नहीं थी। जी।
तो सर आपने जिस तरीके से समझाया अल्टीमेट लेवल पर, मज़ा था आ गया, मेरी एक क्लास हो गई सुबह सुबह और एक कंसेप्ट क्लियर हो गया असलियत में कॉन्स्टिट्यूशनल इश्यूज, कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर के ऊपर, और वो अपने आप में गजब है। हर किसी को मतलब ये एक ऐसा कॉम्प्लेक्स मामला है जो एंटी मोदी गैंग है खासकर, या जो एंटी एस्टेब्लिशमेंट गैंग है, वो क्या प्रोजेक्ट करेगा कि देखो मोदी ने सुप्रीम कोर्ट को भी नहीं छोड़ा, मोदी ने इलेक्शन कमीशन को भी नहीं छोड़ा, उसको भी ये किया वो किया। आपने जो क्रिस्टल क्लियर किया ना concept sir, this is ultimate. और मैं अपने स्टूडेंट्स को, अपने फॉलोअर्स को यही कहूँगा कि भाई असलियत में इतने भी अंधे ना बनो कि सारा सब कुछ गलत गलत हो रहा है। कुछ लर्नेड पर्सनैलिटीज हैं बैठी हुई हैं जो आपको बता सकती हैं कि सारा सब कुछ गलत नहीं है। सर ने जो समझाया वो वही है। तो सर इसी के साथ मैं जानता हूँ आप यूनिवर्सिटी के लिए लेट हो रहे हैं, इसी के साथ हम इस सेक्शन को यहीं तक खत्म करेंगे। अगले टॉपिक पे अगले वीडियो में कॉलेजियम से लेकर एक पेटा की हिपोक्रेसी के ऊपर भी मैंने बनाने की इच्छा है। मैं आपको पीछे, आपका पीछा नहीं छोड़ूँगा साहब जब तक मेरे को मेरे कंसेप्ट क्लियर नहीं हो जाएँगे, और मैं ज़रूर <laughs> तो आज के लिए इतना ही, बाकी next
जी जी बिल्कुल, हमारी तो टीम we are a team now Hari ji.
Yes, तो अब हम इस टॉपिक को यहीं रोकेंगे और अगले टॉपिक के लिए सर से जल्दी ही टाइम लेंगे।
Ji.
धन्यवाद।